वीडियो को कंटिन्यू करेंगे, जिसमें एट क्वेश्चन हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अब क्वेश्चन नंबर नाइन को देखेंगे। आपका क्वेश्चन नंबर नाइन है, कबूतर किस जगत के अंतर्गत शामिल है? तो देखिए, आपको जीवों को विभेदित करने के लिए जो पांच किंगडम क्लासिफिकेशन दिया गया है उसका आधार क्या था कि हम जंतु जगत किसको में किसको रखेंगे। आप देखेंगे कि आप जंतु हैं, हाँ, क्योंकि आपके अंदर क्या है, यूकैरियोटिक प्रकार की कोशिका है, आप बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बने हैं, आपके पास क्या है, बहुत सारी कोशिकाएं हैं, आप एक कोशिकीय जीव नहीं हैं। और आप में क्या है, सेल वॉल क्या प्रेजेंट होती है, नहीं, सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होती। न्यूट्रिशन किस प्रकार का होता है, तो न्यूट्रिशन क्या होता है आपका, न्यूट्रिशन आप पोषण का प्रकार देखें तो आप परपोषी होते हैं, हेटेरोट्रॉफिक होते हैं, मतलब अपना भोजन खुद से अपने शरीर के अंदर नहीं बना सकते जैसे प्लांट बनाते हैं, ठीक है। और आपके क्या न्यूक्लियस में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है, भाई होती है, तभी तो यूकैरियोटिक जीव हैं हम, ठीक है। तो इसी तरह से कबूतर जो होता है उसको जंतु जगत के अंदर रखा गया है क्योंकि उसमें यही सारे करेक्टर होते हैं। बाकी आगे आपको पता है कि जंतु जगत को भी अलग-अलग फाइलम में बांटा गया है, संघ में बांटा गया है। आप एक सीक्वेंस याद रखेंगे, K P C of G S. इसका मतलब है के से किंगडम, पी से फाइलम, सी से क्लास, ओ से आपका ऑर्डर, एफ से फैमिली, जी से जीनस और एस से स्पीसीज। आपके जो किंगडम होते हैं आप देखेंगे आप जंतु हैं, लेकिन आप देखेंगे कि मछली भी एक जंतु है और कबूतर भी एक जंतु है और हम भी एक जंतु हैं। क्या हम समान हैं? नहीं, हम समान कैसे हो सकते हैं? तो आगे क्या बोला गया, आपको अलग-अलग उसमें डिवाइड किया गया है। जैसे अगर हम देखें जंतु जगत को भी फाइलम में डिवाइड किया गया है, नो फाइलम में हम किस में आते हैं, कॉर्डेटा में। अब मैंने आपको बताया कि आप मछली भी आपका कॉर्डेटा में आती है, क्योंकि क्या है, कॉर्डेटा में किसको रखते हैं, जिसमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है। आपकी घोड़े में भी रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, आप देखेंगे कि आप में भी रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, कबूतर में भी रीढ़ की हड्डी पाई जाती है। तो क्या कबूतर और हम सेम है? नहीं। तो इसलिए उनको आगे क्लास में डिवाइड किया गया है। जैसे आप देखेंगे कॉर्डेटा को पांच क्लासों में आपका बांटा है, पिसेस मतलब मछली का जो है, फिर आपका आता है एम्फीबियंस, रेप्टाइल्स आपका, और एबिस और मैमल्स, ये पांच आपके उसमें बटे हुआ है क्लास में। फिर ऑर्डर में होता है, फिर फैमिली, फिर जीनस, फिर स्पीसीज। इस तरीके से इन हम पाँच सात जो है कैटेगरी का इस्तेमाल करते हैं। सबसे छोटी जो बेसिक है उसमें क्या है, स्पीसीज है जाती है। तो कबूतर किस संघ के जगत के अंतर्गत आता है, जगत आपका क्या आएगा, वो एनिमल जगत में आएगा। संघ किस में आता है, कॉर्डेटा में आता है। फिर क्लास किस में आता है, एबीज क्लास में आता है, पक्षी क्लास में आता है, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे किस वर्ग किस वर्ग के जंतुओं की संख्या अधिक होती है। तो आपको ऑप्शन दे रखा है फिशेस, रेप्टाइल, इंसेक्ट्स या फिर मैमल। तो देखिए जो आर्थ्रोपोडा है आपको पता है वो सबसे बड़ा संघ है। आपके नौ संघ हैं जिसमें आर्थ्रोपोडा जो है वो सबसे बड़ा संघ है।
तो उसमें जो एक क्लास आती है इंसेक्टा, उसके जीव जो हैं सबसे अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। अभी तक तो इतने सारे देखे जा चुके हैं और कुछ तो ऐसे हैं जिनको अभी हम जानते भी नहीं हैं, जिनकी हर रोज़ नई डिस्कवरी हो रही है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन सी, इंसेक्ट। फिर देखेंगे सही जोड़े का चयन कीजिए। आपको देखिए इस तरह के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं कि आपको इस तरीके को ऑप्शन दे देंगे, फिर आपसे पूछा जाएगा कौन सी ट्रू फिश है और कौन सी फॉल्स फिश है। फॉल्स फिश का मतलब होता है कि वो दिखती तो मछलियों की तरह है लेकिन वो मछली नहीं होती हैं। जैसे आप देखेंगे अगर सिल्वर फिश को देखें तो वो मछली नहीं है। मछली को हम कहाँ रखते हैं? कॉर्डेटा में रखते हैं, पिसेस क्लास के अंदर। लेकिन सिल्वर फिश के आगे आप फिश देखकर समझेंगे कि ये फिश है, लेकिन वो फिश नहीं है। वो किस में आता है? आपका आर्थ्रोपोडा में आता है। और वो क्या होगा, आर्थ्रोपोडा में क्यों रखे जाते हैं जीव? उनके जॉइंटेड लेग के कारण, उनके जुड़े हुए पैरों के कारण। तो सिल्वर फिश को आप उल्टा करके देखेंगे तो उनके पैर क्या होंगे? जुड़े हुए होंगे। फिर आता है पिशेज, जेली फिश। पिशेज में क्या है, आप वास्तविक मछलियों को रखते हैं, ट्रू मछलियों को, लेकिन जेली फिश आपको पता है किसमें आता है? सेलेंट्रेट में आता है। फिर आप देखेंगे एकाइनोडर्मेटा कैटल फिश, तो कैटल फिश भी आपका वास्तविक मछली नहीं है, ये मोलस्का में आता है। फिर आपका स्टार फिश जो है वो एकाइनोडर्मेटा का आपका मेंबर है, मोलस्का का नहीं है और ना ही ये वास्तविक मछली है, क्योंकि वास्तविक मछली को कॉर्डेटा फाइलम के अंदर पिसेस क्लास में रखा गया है। तो यहाँ पर जो हमें सही चयन चुनना था वो क्या है, आर्थ्रोपोडा, सिल्वर फिश आर्थ्रोपोडा के अंदर आता है। और ये सारी जो हैं ये वास्तविक मछलियाँ नहीं हैं, ये भी ध्यान रखना है। फिर देखिए त्रिज्यीय सममिति पाई जाती है। अब देखिए इस चीज़ को समझिए, सममिति के आधार पर भी जीवों को वर्गीकृत किया गया है। जीव जो है अगर हम उनको देखें तो उनमें सेल ऑर्गेनाइजेशन को देखा गया कि मल्टी सेलुलर हैं, यूनिसेलुलर हैं, या फिर टिश्यू बना रहे हैं, ऑर्गन बना रहे हैं, ऑर्गन सिस्टम। फिर सिमेट्री देखा गया, सिलोम देखा गया। इस तरीके से जीवों को नौ फाइलम में डिवाइड किया गया। उनके फाइलम के सबके अलग अलग करेक्टर होते हैं। रेडियली सिमेट्री को समझिए, रेडियल सिमेट्री होती है कि आप स्टार फिश का जब उदाहरण लेंगे, जो रेडियल सिमेट्री है, आप स्टार फिश को देखेंगे उसमें क्या है, आप किसी भी एक्सिस से उसको काटेंगे तो वो दो समान भागों में कट जाएगा। लेकिन अगर आप खुद को देखेंगे, ह्यूमंस को देखेंगे, तो ह्यूमंस में जब आप बीच में कट लगाएंगे, अपने सर से नाक से होते हुए नीचे बीच में कट लगाएंगे, तब हम दो बराबर जो है भागों में बट जाएंगे। इसको बोलते हैं बायलैटरल सिमेट्री। ये किसमें होती है? हमारे अंदर क्या है, बायलैटरल सिमेट्री है। बहुत सारे जो जीव होते हैं उनमें बायलैटरल सिमेट्री पाई जाती है, लेकिन रेडियल सिमेट्री जो होती है आप देखेंगे सेलेंट्रेट में पाई जाती है। और एकाइनोडर्मेटा, इसमें भी ध्यान रखना है, एकाइनोडर्मेटा के जो अडल्ट होते हैं उनमें तो रेडियल सिमेट्री पाई जाती है, लेकिन जो लार्वा अवस्था होती है उसमें क्या होता है, आपका बायलैटरल सिमेट्री होती है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी करेक्ट है। फिर देखेंगे।
कटल फ़िश संघ से संबंधित है तो अभी बताया था किससे है आपका आर्थ्रोपोडा से। आर्थ्रोपोडा क्या है? सेकंड लार्जेस्ट आपका फाइलम है। फिर देखेंगे आगे, किस जगत के जंतुओं के पैर जुड़े हुए होते हैं? तो ये भी मैंने आपको बताया था, आर्थ्रोपोडा की एक विशेषता है, इनके पैर क्या होते हैं? जुड़े हुए होते हैं। फिर आगे देखें, निम्नलिखित में से कौन सा अंडे देने वाला स्तनधारी है? मैंने आपको बताया जो कॉर्डेटा है उसको हम पांच क्लास में बांटते हैं। एक आपका आपका आता है पिसेस, फिर आता है आपका रेप्टाइल, फिर आता है आपका एम्फीबियंस, फिर आता है आपका एबिस, फिर आता है आपका मैमल। सॉरी एबिस मतलब रेपेपिशेस मतलब मछलियाँ, रेप्टाइल्स मतलब आपके सरीसर्प जो होते हैं जो रेंग कर चलते हैं, एम्फीबियंस उभयचर जो होते हैं जो जल और पानी दोनों में रह सकते हैं, जल और स्थल दोनों में रह सकते हैं, जैसे फ्रॉग। फिर आता है आपका एबिश में सारे पक्षियों को रखा गया है। मैमल्स, मैमल्स में वो जीव आते हैं जिनमें मैमरी ग्लैंड होती है, जिनसे दुग्ध का स्राव होता है, मतलब अपने बच्चों को फीड करा सकते हैं, दूध पिला सकते हैं। तो आप मोस्टली जो आपके मैमल्स होते हैं वो मतलब डायरेक्ट बच्चों को जन्म देते हैं, वो अंडे नहीं देते हैं। एगलिंग क्या है? अंडे देने वाले। लेकिन आपकी जो प्रोथेरिया, इसमें भी तीन अलग आपके क्या हैं ऑर्डर हैं, जिसमें आप देखेंगे प्रोथेरिया, मेटाथेरिया और आपका यूथेरिया। प्रोथेरिया में जो होता है आपका अंडे देने वाले मैमल्स को रखा है, सिर्फ दो ही एग्जाम्पल आपने याद रखने हैं, प्लेटिपस और एकिडना। मेटाथेरिया जो होते हैं उसमें कंगारू आते हैं जो बच्चों को तो जन्म देते हैं लेकिन वो बच्चे क्या होते हैं, अल्प विकसित होते हैं। फिर आपका आता है यूथेरिया जो डायरेक्ट डेवलप्ड बच्चों को जन्म देते हैं आपके, ठीक है, जिसमें आप ह्यूमंस को रख सकते हैं। यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो क्या है, प्लेटिपस। नेक्स्ट क्वेश्चन, मगरमच्छ में हृदय कक्ष होते हैं। तो देखिए आपके जो कॉर्डेटा है उसको पांच क्लासेस में बांटा गया है, मैं बहुत बार बता चुकी हूँ। आप इसमें आप देखेंगे जो आपके आपका आप देखेंगे पिसेस जो होते हैं उसमें टू टू चैम्बर होते हैं, आपका रेप्टाइल्स जो होते हैं उसमें थ्री चैम्बर्स होते हैं, एम्फीबियंस में थ्री चैम्बर्स होते हैं। क्रोकोडाइल जो है उसका अपवाद है, एक्सेप्शन है, क्रोकोडाइल के अंदर थ्री चैम्बर नहीं होते, यहाँ पर फोर चैम्बर होते हैं, ध्यान रखना है। फिर देखेंगे प्रबाल भित्ति का निर्माण किसके द्वारा होता है? जो आपके फाइलम आपके फाइलम सेलेंट्रेट जो है वो कोरल रीफ का निर्माण करते हैं और ये क्या है, एक कैल्शियम कार्बोनेट से बना सख्त जो है आपका पदार्थ है जो कि किसके द्वारा होता है, सेलेंट्रेट के द्वारा निर्माण होता है। फिर देखेंगे निम्नलिखित में से कौन एक ठंडे खून वाला जानवर है? आपके जो क्लास कॉर्डेटा है उसमें आपको पता है आपका जो फाइलम कॉर्डेटा है उसमें क्या है आपका क्लास में फाइलम में पांच क्लासेस है जिनको बताया, जिसमें आपका देखेंगे आप एबिस और मैमल्स जो हैं वो वार्म ब्लडेड है, मतलब आपका जो बाहर का एनवायरनमेंट है आपकी बॉडी को टेम्परेचर का आप उसके अकॉर्डिंग चेंज नहीं कर सकते, थर्टी सेवन है तो थर्टी सेवन ही रहेगा। जबकि जो कोल्ड ब्लडेड होते हैं बाकी तीन क्लास आप देखेंगे आपका रेप्टाइल्स, एम्फीबियंस और पिसेस जो हैं कोल्ड ब्लडेड होते हैं क्योंकि वो अपनी बॉडी के टेम्परेचर को चेंज कर सकते हैं। कैट आपका क्या है, मैमल्स में आएगा, ऑस्ट्रिच आपका एबिस में आएगा, लिजार्ड रेप्टाइल्स में आएगा। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन सी। फिर देखेंगे में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है, तो सबसे ज़्यादा जंतु और पादप में जो विभेदित लक्षण है वो क्या है, कोशिका भित्ति का पाया जाता, पाया जाना आपका एनिमल जगत में जो है वो कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है, जबकि प्लांट में पाई जाती है सेल वॉल की बनी होती है, फंजाई में पाई जाती है काइटिन की बनी होती है, मोनेरा में पाई जाती है पेप्टिडोग्लाइकन की बनी होती है। फिर देखेंगे वर्गीकरण का पिता किसे कहते हैं, फादर ऑफ टैक्सोनॉमी। अब हमने इतना वर्गीकरण पढ़ा, अब उसमें बताइए कि फादर ऑफ टैक्सोनॉमी किसको बोला जाता है, तो किसको बोला जाता है, कैरोलस लीनियस को बोला जाता है। क्यों बोला जाता है, क्योंकि इन्होंने वर्गीकरण दिया था, सबसे पहले दो जगह वर्गीकरण दिया जिससे आधुनिक वर्गीकरण की नींव पड़ी। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, हम पढ़ेंगे चैप्टर वाइज एमसीक्यूज देखेंगे जिसमें हम आपका एकदम से क्विक रिवीजन को देखेंगे। तो दोनों चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। कोई भी आपका कमेंट हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you.